दुनिया के 10 सबसे महंगे द्रव्य आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनके दाम सुनते ही आपका दिमाग खराब हो जाएगा और कुछ चीजे तो ऐसी हैं जो 24 केरट शुद्ध सोने से भी जादा महंगी है जो हमारे प्रकृत से ही मिलती है तो चलिए शुरू करते हैं दुनिया के 10 सबसे महंगे द्रव्य मनुष्य का खून आम जिन्दगी में हम सबको थोड़ी बहुत चोट लगती ही होगी उसमें खून भी निकल जाता है लेकिन चोटी सी चोट लगने के कारण हम उतना ध्यान नहीं देते हैं लेकिन ये बात जानने के बाद आप जरूर ध्यान देना शुरू कर देंगे क्योंकि शायद आपको नहीं पता कि हमारे एक बून खून की कीमत हजारों में होती है अंतरास्ट्य बाजार में इंसानों के खून की कीमत लगबग 1500 डॉलर है प्रती गैलन की कीमत और सियाही चाहे चात्र हो या फिर आफिस में काम करने वाले लोग प्रिंटर की ज़रूरत आज कल सभी को पढ़ती है इसलिए प्रिंटर से ज्यादा मांग प्रिंटर की सियाही की होती है और उनकी कीमत प्रिंटर से कहीं ज्यादा प्रिंटर की सियाही की होती है एक गैलन ब्लैक प्रिंटर इंक की कीमत आज की तारीक में 2700 डॉलर है, मतलब 1,93,000 रुपे पुरती लीटर मरकरी पारा मरकरी यानि पारा जिर्फ चिकित सा उपकरणों जैसे थर्मामीटर की उत्पादन में ही नहीं बलकि इसकी विशाकता के कारण सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है हलांकि ये एक मात्र ऐसा तरल धातू है जो कमरे के तापमान पर तरल रहता है इसका उपयोग बिजली का संचालन के लिए किया जाता है और वास्ट के रूप में उपयोग स्ट्रीट लाइट और फ्लोरेंसेंट बल्व में किया जाता है अंतरास्टे बाजार में एक गैलन मरकरी की कीमत 3400 डॉलर से भी ज्यादा है मतलब लगबग 244,000 रूपे इंसुलिन अब आप सबको पता ही होगा और अगर नहीं पता तो मैं बता देता हूँ इंसुलिन हमारे शरीर का महत्पूर्ण हार्मोन है जो हमारे पैंक्रियाज में बनते हैं आज दुनिया में ऐसे करोड़ों लोग हैं जिन्हें टाइब 2 डायविटीज और ऐसी हालतों में उनके पैंक्रियाज उतनी मात्रा में इंसुलिन तयार नहीं कर पाते हैं जिसकी वज़े से लोगों को डॉक्टर की मदद से बाहर से इंसुलिन अपने शरीर में डालना होता है और इसी इंसुलिन की कीमत जानकर आप मिठाई, फास्ट फूड, चीनी यहां तक की चाय भी छोड़ देंगे अब अगर दुनिया में डाइविटीज के रोगयों की संख्या जादा होगी तो इंसुलिन की मांग भी जादा होगी अंतर रास्टे बाजार में एक गैलन इंसुलिन की कीमत 94-200 डॉलर से जादा है मतलब 6,73,000 रुपे है चैनल नंबर 5 दुनिया में सबसे व्यापक रूप से ग्यात सुगंधो में से एक चैनल नंबर 5 का उत्पादन पहली बार 1922 में कैमिस्ट एरनस्ट ब्योक्स और एंड कोको चैनल के सहयोग्सी किया गया था आज की तारीख में अंतरास्ट्री बाजार में एक गैलन चैनल नंबर 5 की कीमत 26,000 डॉलर है मतलब चैनल नंबर 5 की एक छोटी सी 100 ml की बोतल की कीमत 15,000 रुपे से भी ज़्यादा है होर्स काब बलड आप सभी एक इमेज में देख सकते हैं यह एक बहुत ही दुरुलब जीव है इनके खूण में तामबे मतलब कॉपर की मात्रा ज़्यादा होने के कारण इनका खूण नीले रंग का होता है लेकिन सिर्फ रंग की वज़े से इनका मूल इतना ज़्यादा नहीं होता है बलकि साथ साथ इन काब्स के खून में पाया जाने वाला एक दुरलब तक्त लाल जो कि टॉक्सिंग को शरीर को नुक्सान पोचाने में रोपता है इन्ही वज़े से काब्स के खून का दामंतर राश्टे बाजार में 60,000 डॉलर प्रति गैलन तक है मतलब 42,99,000 रूपे LSD LSD बहुत ब्यापक रूप से 1960 के दशक में एक मादग पदार्थ के रूप में इस्तेमाल किया जाता था LSD क्रिस्टलिय योगिक लाइसेर्जिक एसिड से बनाया जाता है जो प्राकृतिक एग्रोगेट औलकाइड से तयार किया जाता है LSD का सिर्फ एक गैलन लगभग 60,000 लोगों को हेलिकुनेट करने के लिए परियाप्त है आज LSD पर लगभग सभी देशों में प्रतिवन है अंतराश्टे बाजार में एक गैलन LSD की कीमत 1,26,000 डॉलर है मतलब 88,13,000 रूपे किंग कोबरा का जहर अब किंग कोबरा का नाम तो आपने सुनाई होगा और लोग डरते भी होंगे किंग कोबरा का जहर इतना खतरनाक है कि सिर्फ एक बार डसने पर एक हाथी दम तोर सकता है तो इंसान की बात तो छोड़ी दीजिए लेकिन क्या आपको पता है यही जान लेवा साफ जान बचाने के भी काम आता है किंग कोबरा के जहर में एक खास किस्म के परोटीन भी पाया जाता है जिसका नाम ओहानिन और मेडिकल रिसर्च में इन ओहानिन के जरीए एक खास तरह के पेंकिलर्स और कई तरह के दवाईया बनाते हैं पेंकिलर्स की मांग तो आपको पता ही होगा इन ही कारणों से मेडिकल रिसर्च के अनुसार एक गैलन किंग कोबरा के जहर की कीमत 1.5 मिलियन डॉलर है मतलब एक करोड सतर लाक रुपे प्रती गैलन है बैल का वीर यह है पूरी दुनिया में आज कल डेरी प्रोडक्त डेरी प्रोडक्त जैसे लोग खल्ला करते हैं जैसे दूद, दही और उन चीजों से बनने वाली बस्तुएं कि बहुत ज्यादा मांग है लेकिन इतनी मांग को पूरा कर पाना नेचुरल तरीके से संभ़ नहीं है इसलिए क्रिशी सोध करताओं ने स्वस्थ और तंदुरुस्थ बुल सीमेंस मतलब बैल का वीर इकठा करते हैं जो बहुत ही मेहनत का काम है और इन सीमेंस को गाय में डाला जाता है ताकि वो स्वस्थ तंदुरुस्थ बैच्चे पैदा कर सके एक गैलन सीमेन इकठा करने में लाखो बैलों के चक्कर काटना पड़ता है और इसमें वक्त भी लगता है इसलिए बाजार में इन सीमेन की कीमत उन सभी डियरी प्रोड़क्ट से कहीं ज्यादा होती है एक गैलन बुल सीमेन की मतलग बग 5.5 मिलियन डॉलर मतलग 49 करोड 41 लाक रुपे होती है बिच्छू का जहर एक बिच्छू का जहर उतना ही खतरनाक होता है जितना की किंग कोबरा का जहर इनके जहर से कैंसर जैसी बिमारियों की दवाईयां बनाई जाती है लेकिन बिच्छू से सिर्फ 2 मिलिलीटर तक ही जहर निकाला जा सकता है इसलिए एक गैलन तक का जहर निकालने के लिए लाखो बिच्छू पकरना पड़ता है और उनका जहर निकालना बहुत ही मुश्किल काम होता है इन्ही कारणों से दुनिया में बिच्छू के जहर की कीमत हद से ज्यादा होती है आप मानो या ना मानो अंतर राश्ट्रे बाजार में बिच्छू के जहर की कीमत प्रती गैलन 49 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा होती है मतलब 278 करोड रुपए प्रती गैलन सिर्फ जिन्दगी ही नहीं मौत की भी कीमत बहुत ज़ादा होगी दोस्तों इसके अलावा आप भी कई ऐसी चीजें हैं जिनके रेट बहुत ज़ादा होती है पर आज इन 100 साल के बाद सही इस लिस्ट में एक और नाम जुड़ने वाला है जो है पानी इसलिए दोस्तों पानी सोच समझ कर अपने हिसाब से उसको प्रयोग करिए ज़्यादा उसको बहाईए मत धन्यवाद